Hello viewers, welcome to Khala Jan's Kitchen. मैं हूँ फर्खंदा और आज मैं बना रही हूँ Ice Box Cookies. बहुत ज़्यादा बटर होने की वज़ा से इनका जो डो बनता है वो बहुत ज़्यादा नरम होता है और पकाने से पहले फिर इसे थोड़ा अर्सा हमें फ्रिज में रखना पड़ता है. इनके लिए हमें चाहिए होगा 2 cup मैदा, 1 cup room temperature पे unsalted butter, 3-4 cup चीनी, 1 बड़ा अंडा, 1 teaspoon vanilla extract, 1-2 teaspoon नमक और 1-2 teaspoon baking powder. आज मैं 2 flavors की cookies बना रही हूँ. एक मैं बना रही हूँ freeze-dried strawberries के साथ जिसके लिए मैंने 1 quarter cup freeze-dried strawberries लिये हैं और दूसरी मैं बना रही हूँ बादाम की, उसके लिए हमें चाहिए होगा 1 teaspoon almond extract, quarter cup पिसेवे बादाम, ये बादाम मैंने बाजार से लिये हैं, आप चाहें तो खुद भी उनको चील कर और पीस लें, और quarter cup ही मैंने लिये हैं, साबत बादाम जिनको मैंने crush कर लिया है मोट कर लेंगे, मैं electric का hand mixer इस्तेमाल कर रही है, आप चाहें तो stand mixer इस्तेमाल कर लें या फिर हाथ से भी ये बहुत अच्छी तरह से whisk हो जाता है, जब ये अच्छी तरह से mix हो जाएगा तो फिर हम इसमें चीनी डाल कर और उसे फिर हम butter के साथ mix करेंगे, चीनी और butter को हम जतना ज़्यादा whisk करेंगे, ये अतना ज़्यादा light और fluffy हो जाएगा, और इसका रंग भी बहुत हलका हो जाएगा, और duplicate को क्कीज जो है, वह बहुत ज़्यादा fésta मनेंगे, चार मिनट लगे थे, और देखिए ये ये कतना ज़्यादा light और fluffy हो गया है, और इसका रंग भी बहु इनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से विस्क करेंगे इतना कि वो फिर से दुबारा लाइट और फलफी हो जाए। अब हम इसमें डाल देंगे वनिला एक्स्टैक्ट। अगर आप साधी कुकीज बनाना चाहते हैं तो फिर सिर्फ बनिला एक्स्टैक्ट ही काफी होगा। आपको बादाम या स्रावबेरी या कुछ और डाल दे की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसे भी हम डो के साथ मिक्स कर देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे मैदा। मैदे को हमने सारा एक ही मर्तबा में नहीं डालना है पहले हम इसमें आदा ढालेंगे उसे बाकी के अज़्जा में इतना मिक्स करेंगे कि वो यकजान हो जाए। और फिर उसके बाद राधा मैदा ढूर डाल देगे। बकाया का आधा मैटर डाल कर अब हम इसको हाफ से मिक्स करेंगे मिक्स हो जाने के बाद जो डो है वो बहुत ज्यादा नरम और सिल्की होगा तो ये देखिए हमारा परफेक्ट कुकी डो तयार हो गया है इसे हम हाथ से इखटा कर लेंगे अब ये बेक होने के लिए तयार है लेकिन बेक करने से पहले हम इसमें अपने flavors डालेंगे क्योंकि आज मैं दो तरह की cookies बना रही हूँ इसलिए मैंने डो को आधा तक्सीम कर लिया है और आधे में मैंने quarter cup freeze dried strawberries को crush करके डाल दिया है और उसमें मैं अच्छी तरह से mix कर लूगी इस stage पर आप जो भी flavor चाहते हैं वो उसमें डाल सकते हैं strawberries की जगा आप dates डाल लें, tutti fruity डाल लें या फिर अगर आप चाहते हैं तो dried apricots भी डाल सकते हैं उनको बारिक बारिक काट कर बाकी के बचेवे dough में मैंने almond extract डाला था और जो quarter cup पिसेवे बादाम लिये थे वो डाले थे और उन्हें dough के साथ mix करके dough का मैंने log सा बना लिया था अब plastic paper बिचा कर उसके उपर मैंने कुटेवे बादाम डाल कर log को उसमें roll कर लिया था और फिर plastic wrap को बंद करके और दोनों तरफ से उसे tight कर दिया था अब हम इस dough के log को fridge में रखतेंगे कम से कम एक दो घंटे के लिए इस stage पर अगर आप चाहें तो इस dough को freeze भी कर सकते हैं इसी तरह से मैंने strawberry वाले dough को भी wrap करके और log सा बना लिया था और इसे भी मैं fridge में रख दूंगी दो घंटे fridge में रहने के बाद logs अब इस like हो गए हैं कम इनको आसानी से काट सकते हैं इन्हें काटने के लिए हमें बहुत तेज चुरी चाहिए मैं इन्हें तकरीबन quarter inch थिक काट रही हूँ आप अगर चाहें तो पतली भी काट सकते हैं या फिर मोटी भी काट सकते हैं आपको सिर्फ फिर baking के time में थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा इन cookies को bake करने के लिए मैंने oven को 350 degrees Fahrenheit पर preheat कर लिया है जो के बनता है 177 degrees Celsius या gas mark 4 कुकीज शीट को मैंने parchment paper से cover कर लिया है और इसके ओपर butter लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंके cookies में इतना butter है कि वो चिपकेंगी नहीं cookies को tray में रखते वे इस बात का ध्यान रखना है कि हम उनके दर्मयान थोड़ा फासला रखेंगे ताके वो चारों तरफ से अच्छी तरह से bake हो जाएं oven के preheat होने के बाद हम cookies की sheet को दर्मयानी shelf पे रखतेंगे और इसे हम कम से कम 10 से 15 मिनट तक bake करेंगे जब तक strawberry की cookies bake हो रही थी मैंने almond की cookies की तयारी कर ली थी इनको भी मैंने quarter inch pieces में काट लिया है और इनको भी मैं baking tray में parchment paper लगा कर और रख लूँगी strawberries की cookies को पकने में पूरे 13 मिनट लगे हैं और ये देखिए इनमें कितना अच्छा सा brown color आ गया है अब हम इन्हें ट्रे में से निकाल कर और rack के उपर रख देंगे ठंडा होने के लिए strawberries की cookies को निकाल कर मैंने almond की cookies की ट्रे को oven में रख दिया था और उन्हें पूरे 10 मिनट लगी हैं पकने में तो ये देखिए हमारी strawberry की और almond की cookies तयार हो गई है और ये चाय के साथ, coffee के साथ बहुत मज़ा देती है और वैसे भी आजकल Christmas के दिन हैं अगर आपने सेंटा के लिए रखनी है दूद के glass के साथ तो मुझे पूरी उमीद है कि सेंटा को भी ये बहुत पसंद आएंगी आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करें अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल आइकॉन का बटन दबाने से आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलती रहेगी Enjoy